रिलेटेड। नमस्कार दोस्तों, great to India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो सूचना सहायक भर्ती से related most important MCQ series. तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं कंप्यूटर विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो अभी आज का जो क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे हम 28 नंबर जो class है और क्वेश्चन संख्या अपने 27 से। तो सबसे 27 नंबर क्वेश्चन, तो 27 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो यहाँ पे ध्यान रखें डेस्कटॉप पर दिनांक और समय पर होते हैं। मतलब ये जो दिनांक और समय होते हैं ये कहाँ पे होते हैं आपको ये पता होना चाहिए। मतलब डेट एंड टाइम का जो विंडो होता है, डेट एंड टाइम कहाँ पे शो होता है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो डेट एंड टाइम जो होता है वो होता है टास्क बार पे। कहाँ पे होता है? टास्क बार पे। तो सबसे नीचे वाली जो मिड बॉटम जो बार होती है उसी को क्या कहा जाता है, बॉटम बार को ही क्या कहा जाता है, टास्क बार कहा जाता है। एक डॉक्यूमेंट के मेन्यू पर प्रत्येक एक विशिष्ट कार्य करता है। तो एक डॉक्यूमेंट के मेन्यू पर जो प्रत्येक जो विशिष्ट कार्य करता है उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है कमांड। क्या कहा जाता है? कमांड कहा जाता है। तो यहाँ पे ध्यान रखें जो यूनिक होते हैं वो क्या होता है, यहाँ पे कमांड होता है। एक यूनिट में सेव की गई जानकारी मतलब इंफॉर्मेशन का कलेक्शन क्या कहलाता है, मतलब सूचनाओं का जो कलेक्शन होता है, इंफॉर्मेशन का जो कलेक्शन होता है उसे क्या कहा जाता है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो जल्द से बताइए इसका आंसर। इसको तो इंफॉर्मेशन के कलेक्शन को कहा जाता है फाइल। क्या कहा जाता है? फाइल। में रोम, सीपीयू, रैम, एक्सप्रेशन कार्ड होते हैं। तो ये जो रैम जो है, सीपीयू है और ये कहाँ पे लगे होते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए, इसे मदरबोर्ड पे लगते हैं। मदरबोर्ड का मतलब ऑल पार्ट कनेक्टेड, मतलब कंप्यूटर के जितने भी पार्ट्स जो होते हैं वो सारे कनेक्ट किससे रहते हैं, मदरबोर्ड पे। प्लॉटर जो होता है बड़े बड़े नक्शे वगैरह प्रिंट करवाने के लिए, तो ये जो एक होता है आउटपुट यूनिट होता है, ध्यान रखें यहाँ पे। हार्ड डिस्क जो होती है स्टोरेज डिवाइस होती है, हार्ड डिस्क क्या होती है, स्टोरेज डिवाइस। और वीजीए जो होता है क्या होता है, ये एक कार्ड होता है, जैसे ग्राफिक्स कार्ड होता है वैसे यहाँ पे वीजीए कार्ड जो होता है वो किसके लिए है, डिस्प्ले के लिए। किसके लिए होता है ये, डिस्प्ले के लिए। एक्सेल में मान्य डेटा का एक प्रकार नहीं है, मान्य डेटा का यहाँ पे प्रकार नहीं है वो बताना यहाँ पे। तो मान्य डेटा का यहाँ पे प्रकार नहीं है, तो यहाँ पे सही आंसर होगा वो होगा लेबल। क्या होगा, लेबल। निम्नलिखित में से कौन सा सिंबल एम एस एक्सेल में नंबर को एक टेक्स्ट के रूप में एंटर करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे टेक्स्ट को एंटर के रूप में जो प्रयोग किया जाता है तो वो क्या कौन सा, तो यहाँ पे ध्यान रखें ये जो साइन जो होता है इन्वर्टेड कॉमा का वाला, ये जो प्रयोग लिया जाता है। तो सही आंसर आएगा यहाँ पे सी। क्या आंसर आएगा, सी। ये ध्यान रखें थर्टी टू का सी। आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में पिक्चर स्टाइल ग्रुप कहाँ मिल सकता है? तो पिक्चर स्टाइल ग्रुप कहाँ पे मिलता है? तो पिक्चर स्टाइल ग्रुप जो होता है वो होता है पिक्चर और टूल्स फॉर्मेट। सही आंसर बी। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प ओ एम आर का पूर्ण नाम है? O M R, O M R जो होता है ये क्या होता है, एक स्कैनर होता है। स्कैनर के टाइप याद रखें जैसे O C R, O M R.
B C R और एम आई सी आर। तो ये चार टाइप के क्या होता है, स्कैनर। तो यहाँ पे इसमें पूछा है ओ एम आर की फुल फॉर्म क्या होती है, वो आपको बताना है। ऑप्टिकल मार्क रीडर क्या होती है, ऑप्टिकल मार्क रीडर। सही आंसर 34 का ए। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर सुरक्षा के लिए एक निष्क्रिय खतरा मतलब पैसिव थ्रेट दर्शाता है? पैसिव थ्रेट जो दर्शाता है वो कौन दर्शाता है, वो दर्शाता है मॉलिशियस इंटेंट, मतलब सही आंसर आएगा ए। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया से कंप्रेस्ड आर्काइव से फाइल को हटाया जा सकता है? तो कंप्रेस आर्काइव से आप आर्काइव से जो फाइल को जो हटाया जाता है तो वो कैसे हटाया जाएगा, तो वो आपको ध्यान रखना है एक्सट्रैक्टिंग, मतलब आप क्या करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे, तब उस फाइल को क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं। वर्ड 2007 में आया सेलेक्ट किए गए पैराग्राफ को कौन सी कुंजी दबाकर रीडिंग पेन के दाईं ओर अलाइन कर सकते हैं? तो मतलब दाईं ओर अलाइन करने के लिए जो शॉर्टकट कमांड है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो कंट्रोल ई से जो होता है वो होता है सेंटर अलाइन, कंट्रोल एल से लेफ्ट अलाइन और कंट्रोल आई से यहाँ पे राइट। तो यहाँ पे सही आंसर होगा सी, और कंट्रोल आई से जो होता है वो होता है इटैलिक। क्या होता है, इटैलिक। सॉफ्टवेयर कोड में एरर खोजने की प्रक्रिया को निम्नलिखित में से कौन दर्शाता है? एरर खोजने की जो प्रक्रिया को यहाँ पे निम्नलिखित में से जो दर्शाता है वो है डिबगिंग। सही आंसर आएगा डी। एक ब्रिज में फिल्टरिंग कैपेबिलिटी होती है जो एक मौजूद नहीं होती है। तो ये जो फिल्टरिंग जो कैपेबिलिटी है जो ब्रिज में जो यहाँ पे जो मौजूद नहीं होती है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो मौजूद कौन सा नहीं होता, वो हो हब, हब में मौजूद नहीं होती। विंडो 10 में कौन सा फीचर्स उपयोगकर्ता को एक वायरलेस प्रिंटर से प्रिंट करने में सक्षम बनाता है? तो वायरलेस प्रिंटर से जो प्रिंट करने में जो सक्षम बनाता है वो कौन बनाता है यहाँ पे, तो वो बनाता है वाईफाई असाइन प्रिंट, मतलब सही आंसर आएगा सी। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है सुरक्षा कार्य प्रबंधक में अपनी डिफॉल्ट सेवाओं शुरू और बंद करना और बदलने के लिए प्रयोग होता है? तो ये जो बदलने के लिए जो प्रयोग होता है वो है सर्विस एंड कंट्रोलर ऐप। सही आंसर आएगा ए। टैब का उपयोग एप्लीकेशन फाइल टाइप के साथ फाइल नेम एक्सटेंशन को जोड़ने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पे क्या किया जाता है, वो किया जाता है फाइल टाइप्स। सही आंसर ए। ओपन ऑफिस, मतलब यहाँ पे ओपन ऑफिस राइटर के कौन से टैब में X M L, X M L filter setting option उपलब्ध है? तो ये जो फिल्टर सेटिंग जो ऑप्शन उपलब्ध है वो कहाँ पे उपलब्ध है, वो है टूल्स में। कहाँ पे उपलब्ध है, टूल्स में।
संख्याओं का एक ग्राफिकल प्रदर्शन होता है। तो संख्याओं का जो ग्राफिकल जो प्रदर्शन होता है वो कौन सा होता है? वो होता है चार्ट। गुणा और विभाजन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा टूल प्राथमिक रूप से प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे जो प्राथमिक रूप से जो प्रयोग किया जाता है वो किया जाता है स्लाइड रूल। निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प एक विंडो साइज का पहला कदम है? विंडो को साइज का जो पहला कदम होता है वो कौन सा होता है यहाँ पे? तो वो होता है किसी भी कॉर्नर या बॉर्डर पर पॉइंट करना। तो सही आंसर सी। कौन सा विकल्प उस बटन को दर्शाता है जो विंडो को मैक्सिमाइज करने के तुरंत बाद प्रदर्शित होता है? तो तुरंत बाद जो प्रदर्शित होता है वो कौन होता है? वो होता है यहाँ पे डी, रिस्टोर बटन। एक कंप्यूटर पोर्ट का उद्देश्य क्या है? तो कंप्यूटर पोर्ट का जो उद्देश्य होता है वो क्या होता है? तो यहाँ पे ध्यान रखें, कंप्यूटर पोर्ट का उद्देश्य होता है अन्य कंप्यूटर बाह्य उपकरणों के साथ संवाद करने के लिए। सही आंसर ए। फोन लाइनों के द्वारा किस प्रकार के नेटवर्क का उपयोग किया जाता है? तो फोन लाइन के माध्यम से कौन सा नेटवर्क यूज किया जाता है यहाँ पे? वो किया जाता है LAN, local area network use किया जाता है। टेलनेट का पूरा नाम, तो टेलनेट क्या होता है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। टेलनेट होता है टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क। सही आंसर ए। निम्नलिखित में से कौन सी एक लोकप्रिय चैट सर्विस है? तो लोकप्रिय चैट सर्विस कौन सी है? वो है इंटरनेट रिले चैट। सही आंसर डी। कौन सा विकल्प एक विशिष्ट विषय के बारे में इंटरनेट पर होने वाली चर्चा का नाम दर्शाता है? तो ये जो चर्चा का नाम दर्शाता है वो है न्यूज ग्रुप। तो सही आंसर आएगा बी। तो दोस्तों आज का सेशन हम यहीं एंड करते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.